तीसरा है, जोशीमठ के पास अवरुद्ध बद्रीनाथ राजमार्ग बहत्तर घंटे के बाद समय बीत जाने के बाद भी वाहनों की आवाजाही के लिए नहीं खुल पाया। इस कारण मार्ग के दोनों तरफ औली, हेमकुंड साहिब, बद्रीनाथ और फूलों की घाटी जाने वाले दो हज़ार आठ सौ से अधिक यात्री फंसे हुए हैं। बुधवार को इन यात्रियों ने वाहनों में और विभिन्न पड़ावों पर रात गुजारी। गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब सेना व्यापारी और स्थानीय निवासी यात्रियों के लिए भोजन का प्रबंध कर रहे हैं। फिलहाल एस डी आर एफ की मौजूदगी में यात्रियों की पैदल आवाजाही कराई जा रही है। दूसरे छोर से यात्री स्थानीय वाहनों में आगे के लिए रवाना हो रहे हैं। गुरुवार को एस डी आर एफ ने पाँच सौ से अधिक यात्रियों को सुरक्षित आवाजाही कराई। राजमार्ग बाधित होने से जोशीमठ विकासखंड में उपचुनाव कराने गई पंद्रह पोलिंग पार्टी में बारह घंटे तक अपने अपने बूथ में फंसी रही। चार पोलिंग पार्टी को हेलीकॉप्टर से गोपेश्वर लाया गया। बद्रीनाथ राजमार्ग मंगलवार से जोशीमठ और जो जोगीधारा के बीच बाधित है। यहाँ भूस्खलन से बीस मीटर से अधिक मार्ग क्षतिग्रस्त हो गया है। पहाड़ी से रुक रुक कर पत्थर और मलबा गिर रहा है। सीमा सड़क संगठन की टीम जान जोखिम में डालकर रास्ता खोलने के लिए दिन रात कार्य कर रही है, लेकिन मार्ग पर आई एक विशालकाय चट्टान चुनौती बन गई है। बी आर ओ ने चट्टान को तोड़ने के लिए कई विस्फोट किए, लेकिन सफलता नहीं मिली। अब बी आर ओ इस चट्टान और पहाड़ी को काटकर सड़क तैयार कर रहा है। इस कार्य में लगे बारह श्रमिकों और एस डी आर एफ की टीम गुरुवार दोपहर बाल बाल बच गई। रास्ता खोलने के दौरान पहाड़ी से भूस्खलन हुआ और बड़ी मात्रा में मलबा व पत्थर फिर से मार्ग पर आ गिरे। गनीमत रही कि इससे पहले श्रमिक और एस डी आर एफ जवान दौड़ लगाकर सुरक्षित स्थान पर पहुंच गए। इस दौरान दो श्रमिकों को हल्की चोट आई। मौके पर ही प्राथमिक उपचार के बाद श्रमिक फिर से रास्ता खोलने में जुट गए।